Hello everyone, welcome to new lecture how to build strong mindset. तो सबसे पहली बात तो ये है कि जिन लोगों को लग रहा है कि यार हमने इस चीज़ के पैसे तो नहीं दिए, बंदा क्या सिखा रहा है, हमने तो इससे पूछा है कि फ्रीलांसिंग के लिए क्लाइंट्स कैसे लेके आते हैं, फ्रीलांसिंग कैसे स्टार्ट करते हैं। तो देखो भाई, जिसको भी ऐसा लग रहा है कि ये फालतू का ज्ञान है तो मैं सजेस्ट करूँगा आप इसको स्किप कर सकते हो, आपका कुछ भी लॉस्ट नहीं होगा। आप डायरेक्ट नेक्स्ट चैप्टर से स्टार्ट कर सकते हो जो कि है निच एंड स्किल्स। ठीक है, ये जो फ्री का ज्ञान मैं दे रहा हूँ ये फ्री का ही है, I mean आपने इस चीज़ के लिए पैसे नहीं दिए हैं मुझे, राइट। आपने तो मुझे पैसे दिए कि क्लाइंट्स कैसे लेके आने हैं और फ्रीलांसिंग अच्छे से कैसे करनी है, इस चीज़ के पैसे दिए ना, यही चीज़ मैं आपको बताऊँ। बट ये फ्री का ज्ञान मैं सिर्फ इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि इस ज्ञान ने मेरी ज़िंदगी चेंज कर दी। यही सोच के मैं आपको बता रहा हूँ, जिस चीज़ ने मेरी ज़िंदगी बदल दी हो सकता है वो आपकी भी बदल सकता है। मुझे कुछ नहीं आता है but just because of this thing मैंने ये चीज़ समझ ली है, वो है mindset. इस mindset ने मुझे सब कुछ दिला दिया है। तो जो लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं वो कंटिन्यू करते हैं how to build strong mindset. तो mindset बनाने में ना बोलना बहुत ज़्यादा आसान है, बट mindset बनाना is next to impossible है, क्योंकि बहुत ही रेयर लोग ही हैं जो mindset बना पाते हैं और वो लोग आज टॉप पर हैं। जिसका mindset बन गया ना वो टॉप पर है एंड उसको किसी से कुछ मतलब नहीं होता है, उसका mindset बन जाता है एंड वो सब कुछ जो जो उसको चाहिए होता है वो उसे मिल ही जाता है। एक बार mindset बन गया मतलब उसे सक्सेस मिल चुकी है, बाकी सारी चीज़ें फॉर्मेलिटीज़ होती हैं, बट mindset बनते ही वो बंदा चैंपियन होता है। चैंपियन mindset बनते ही वो बंदा चैंपियन बन चुका होता है। मैं खुद इतने सालों से जिसके पीछे लगा हुआ हूँ कि मेरा mindset बन जाए बन जाए, बट नहीं बन पाया था। मुझे सालों लग चुकी है, मैं सालों से ट्राई कर रहा हूँ बट नहीं बना। कुछ दिनों के लिए, कुछ महीनों के लिए, कुछ हफ्तों के लिए कोई कोई शेड्यूल फॉलो कर रहा हूँ, टू do list बना रहा हूँ, ठीक है, रहने but after some time like एक हफ्ते के बाद, दो हफ्ते के बाद वो ड्रॉप हो ही जाता था। घर में कभी कुछ, कभी कुछ, कभी कुछ, एंड वो चीज़ें वो चीज़ें प्लान के अपोजिट चली जाती थी। एंड इसकी वजह से mindset फिर लगता था यार नहीं यार, हम लोग सीरियस कब होते हैं? हम सीरियस तब होते हैं जब हम कोई मोटिवेशनल वीडियो देख लें, ठीक है, या हम या तो हम कहीं पे फेल हो जाएं एंड हमको लगता है यार अब बहुत हो गया, अब हम कुछ करेंगे। मैं जब भी फेल होता था अपनी क्लास में फर्स्ट टर्म में, तो मैं सोचता था यार सेकेंड टर्म में ना, मैं सेकेंड टर्म में अब मैं बिल्कुल खेलना वेलना सब बंद कर दूंगा एंड सिर्फ पढ़ाई करूंगा एंड अब सबको साबित कर दूंगा कि I am topper, मैं कुछ कर सकता हूँ, मैं ही फर्स्ट आऊँगा। बट होता क्या था, कुछ हफ्तों तक वो चीज़ सीरियसली चलती थी एंड अगेन मैं नॉर्मल लाइफ जीना चालू कर दिया करता था। एक दो हफ्ते तक वो mindset फॉलो होता था, पढ़ने वाला, दिन रात पढ़ने वाला, एंड फिर वो धीरे धीरे कम होते होते फिर वही जैसा था वैसा ही बन जाता था एंड कुछ फ़ायदा नहीं होता था। तो वो जो शॉर्ट मोटिवेशन आता है ना, उससे आपका कुछ फ़ायदा नहीं होने वाला। जो आप जो आप फेलियर के बाद थोड़ा सीरियस हो जाते हो ना, उससे भी कुछ नहीं होने वाला। mindset क्रैक करना इज़ मतलब आपकी लाइफ का सबसे बड़ा गोल हो सकता है। आपकी लाइफ ही है mindset, एवरीथिंग is mindset. जो लोग mindset के साथ रहते हैं ना, वो अलग ही वाइब्स देते हैं। नहीं, जो लोग एक mindset के साथ चल रहे होते हैं ना, वो चैंपियंस वाली फीलिंग ही देते हैं। आप जब भी उनके पास बैठोगे आपको लगेगा यार ये बंदा कितना ज़्यादा फोकस्ड है, कितना ज़्यादा फोकस्ड है, इस बंदे को डाइवर्ट करना इज़ नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल। इसको पता है इसको क्या चाहिए, ठीक है, उसको पता होता है क्या करना है, क्या उसके लिए अच्छा है, क्या उसके लिए बुरा है। तो बनाएं कैसे mindset, mindset बनाने का रोड मैप जो होता है वो क्या है, तो उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ। उससे पहले होता है सेक्रीफाइस। mindset अगर आप बनाने की सोच रहे हो ना, अगर आप mindset बनाने के बारे में सोच रहे हो तो बिलीव मी, आपको जो भी चीज़ अच्छी लगती है ना वो आपकी लाइफ से गायब, वो नहीं मिलने वाली है आपको, ठीक है। जो भी चीज़ आपका टाइम पास करने वाला जो जितने भी तरीके हैं ना, वो सब आपके हट जाने वाले हैं, वो सब आप नहीं कर पाओगे। mindset सेक्रीफाइस से ही आता है। आपको छोटा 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 सेक्रीफाइस करते जाओगे, ठीक है, आपका कंट्रोल अपने पर बढ़ता जाएगा एंड जो आपका mindset है वो स्ट्रांग होता जाएगा एंड कॉन्फिडेंस अनदर लेवल पे चला जाएगा। तो अब हम बात करते हैं mindset बनाना कैसे। एग्जाम्पल लेते हैं, आप मुझे देखो, ठीक है, वन करोड़ इन वन ईयर, ये क्या है? पैसे नहीं है भाई, एक साल में पैसे नहीं कमाने की बात करूँ मैं यहाँ पे, ये मेरा mindset है। ये वन करोड़ इन वन ईयर जो लाइन है ना, ये मेरा mindset है एंड ये mindset डिसाइड करता है मुझे सुबह क्या करना है, दोपहर क्या करना है, शाम को क्या करना है। ये ही मेरे लिए सारे डिसीजंस बनाता है ऑटोमेटिकली। इसको पता है मेरे लिए क्या सही है। अगर जो मेरा जो टैग लाइन है, जो mindset का जो टाइटल है one crore in one year, ये जो टाइटल है ना मेरे mindset का, ये ही अपने आप सारी चीज़ें करा देता है मेरे से। मेरे साथ ऐसे नहीं होता है कि सुबह को मोटिवेटेड हूँ, दोपहर को नहीं हूँ, शाम को हूँ, ऐसा नहीं होता है। मैं मोटिवेटेड हूँ ही नहीं, पहली बात तो मैं फोकस्ड हूँ। मेरा जब सुबह होता है ना, सबसे पहले यही एक्टिवेट होता है, सबसे पहले one crore in one year, ये एक्टिवेट हो जाता है अपने आप ही। और ये पूरे दिन ऑल द टाइम, खाना खाते टाइम अगर मैं टीवी भी देख रहा हूँ तो ये एक्टिवेटेड रहता है, मैं रील्स भी देख रहा हूँ तब भी ये एक्टिवेटेड रहता है। ये कभी ऑफ ही नहीं जाता है, कभी ऑफ नहीं जाता है, ठीक है। ये जब आपका एक्टिवेट रहेगा ना अगर, तो आप अवेयर हो। अवेयर मतलब आप अपने आप को देख रहे हो कि आप कर क्या रहे हो, ठीक है। आपका दोस्त आया, आपसे बात कर रहा है, आप उससे बोल नहीं सकते कि आपको एक करोड़ कमाना है, बट आपके अंदर है कि आपको एक करोड़ कमाना है। अब वो जो भी बात करेगा ना, वो उस एक करोड़ वाले जो लेंस है ना, ये जो लेंस है एक करोड़ वाला, इससे होकर जाएगी। अगर ये लेंस में फिट बैठती है, फिल्टर है ये एक, ये वन करोड़ का जो फिल्टर लगा लिया है ना आपने, one crore in one year जो mindset है, mindset इक्वल्स टू फिल्टर। अब उस mindset के अंदर, उस फिल्टर के अंदर वही बातें जाएंगी जो प्रॉफिटेबल, जो उस mindset के साथ फिट बैठती हैं, और जो भी उसके अगेंस्ट जाती है ना, वो अंदर जाएंगी ही नहीं, वो सीधे मना कर देगा। तो मैं इस चीज़ तक पहुंचा कैसे, तो मेरा ये mindset बना कैसे, कैसे बना, तो मैं आपको बताता हूँ। आपका mindset पता है कब बनेगा? जब आप अपने बारे में सोचना चालू कर दोगे।
जब आप जो आपका पास्ट है उसके बारे में थोड़ा अच्छे से देखोगे कि आपने, आपकी फैमिली कहाँ से आती है, पहली चीज़ आपकी फैमिली बैकग्राउंड, दूसरी चीज़ आपने अब तक क्या अचीव किया है, तीसरा आपने अब तक क्या लूज़ किया है, चौथा आप क्या सोचते हो आपका फ्यूचर क्या है, आप कहाँ पर देखते हो अपने आपका फ्यूचर। अगर, अगर आपका, अ, अगर ये सारी चीज़ें सोचने के बाद आपको लगता है कि आप जो अभी हो ना वो इन सारी चीज़ों की अच्छे से रेस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले रहे हो, अपने पास्ट की भी रेस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले रहे हो, अपने फ्यूचर की भी रेस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले रहे हो, तो भाई आपका कुछ भी नहीं हो सकता। फॉर एग्जाम्पल, मैं पास्ट में फेल रहा, seventh eighth ninth tenth eleventh, twelfth में तो खैर पास हो गया था, but seventh eighth ninth tenth eleventh fail, past ख़राब। लेकिन अभी भी अगर मैं इंजॉय कर रहा हूँ, अभी भी मेरे को घंटा फ़र्क नहीं पड़ रहा है, तो भाई मेरा कुछ भी नहीं हो सकता। पास्ट हो गया। फैमिली बैकग्राउंड क्या है मेरा? भाई फैमिली बैकग्राउंड मेरा है, मैं एक विलेज में रहता था 2009 तक, जिसमें लाइट नहीं होती, जो दिए का उजाला होता है हम उससे अपना काम चलाते थे। वैसे मैं पढ़ता तो कभी भी नहीं था फिर भी, बट स्टिल तो मेरे जो पापा हैं उनका सबसे बड़ा गोल यही रहा है हमेशा से, अ, मेरे बच्चे पढ़ लिख कर ऑफिसर बने, उनका ये रहता था हमेशा। बट हुआ क्या कि हम लोग, और इसीलिए वो हमें गांव से शहर लेकर आए और उन्होंने काफ़ी ज़्यादा मेहनत करी, पैसे बहुत मेहनत से पैसे कमाए। क्या मैं उसको जस्टिफाई कर रहा हूँ अभी? ये मैंने सोचा। आंसर था नहीं। मेरी फैमिली बैकग्राउंड बहुत ज़्यादा ख़राब रहा है, मैं खुद फेल होता रहा हूँ, and still I am doing nothing. क्योंकि मैं जो अचीव करना चाहता था उसके अगेंस्ट मैं क्या अचीव करना चाहता था, मैं चाहता था कि मुझे, मतलब यहाँ पे सिर्फ मैं बात पैसों की नहीं कर रहा हूँ, बट स्टिल एक जो लेवल मुझे चाहिए था, जो लेवल मुझे चाहिए था, फॉर एग्जांपल मुझे 100 करोड़ का लेवल चाहिए, वो पैसों के लिए नहीं, वो मेरे पास्ट को जस्टिफाई करे, वो मेरी जो फैमिली ने जो मेरी फैमिली ने जो हार्डवर्क किया है ना, वो उसको जस्टिफाई करना चाहिए। अब उनको वो प्लेटफॉर्म मुझे देना है, बट क्या मैं उसको जस्टिफाई आज कर पा रहा हूँ? नहीं, मैं कुछ भी नहीं कर रहा हूँ, ये मैंने सोचा। और भी मैंने बहुत सारी चीज़ें अपने इन्वायरमेंट में देखी, मैं जो हार्ड, मैं जो डेली लाइफ जी रहा हूँ, क्या वो डेली लाइफ उन सारे चीज़ों को जस्टिफाई कर रही है जो मेरे गोल्स हैं, जो मेरा पास्ट है, जो मेरा बैकग्राउंड है, वो उन चीज़ों को जस्टिफाई कर रही है? आंसर था नहीं। तो मैंने फिर सोचा यार 18-19 साल ऐसे ही निकाल दी, आने वाली 5-6 साल 10 साल भी शायद ऐसे ही निकल जाए, कोई भरोसा नहीं है, क्योंकि अभी तक कुछ सोचा ही नहीं है। तो क्या ऐसा करते करते जो पास्ट मैंने ख़राब कर दिया, फैमिली बैकग्राउंड को मैं जस्टिफाई नहीं कर रहा हूँ, तो क्या मैं अपने फ्यूचर गोल्स को भी ऐसे ही निकाल दूंगा? मैंने कहा ऐसे नहीं जाने देंगे, सिर्फ एक साल। क्या मैं एक साल ये चीज़ें नहीं कर सकता? नहीं, एक साल क्या मैं मेहनत नहीं कर सकता? क्या एक साल सिर्फ और सिर्फ मैं पैसों के बारे में बात नहीं कर सकता? ठीक है, इसके बाद नहीं करूँगा, बट क्या इस, इसके बाद देखेंगे करना ही नहीं करना, बट क्या इस साल कर सकता हूँ? क्या जो मेरा क्लाइंट का जो काम है, क्या जो मेरा फ्रीलांसिंग वाला काम है जो 20 30 40 लाख रुपए कमा रहा है, क्या मैं उसको बड़ा नहीं कर सकता? क्या जो मेरे पास जो दो तीन क्लाइंट चार क्लाइंट जो दिन के आ रहे हैं, क्या मैं उससे चालीस पचास क्लाइंट्स में नहीं बदल सकता? देखो, आप में से बहुत सारे लोग बोलेंगे कि यार जब तू इतना पैसे कमा रहा है, एक दो लाख रुपये महीना ऑलरेडी कमा रहा था, तो उसमें क्या दिक्कत है, मैं तो दस हज़ार भी नहीं कमा रहा। मेरा फ्यूचर गोल एक दो लाख रुपए नहीं है, मेरा फ्यूचर गोल दो सौ तीन सौ करोड़ से नीचे नहीं है। अब आप बोलोगे, और ये सिर्फ मैं पैसों की बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, ये एक प्लेटफॉर्म है मेरे लिए जो मुझे बनाना है। क्या वो दो तीन लाख से हो जाएगा? नहीं होगा। तो ये सारी चीज़ें जब मैंने एनालाइज करी तब जाके मैं एक डिसीजन पे आया कि यार मुझे एक साल, सिर्फ एक साल मुझे सिर्फ एक रास्ते पे चलना होगा, एंड वो रास्ता फिर मैं क्लियर हो गया, मैं उस पर चल रहा हूँ, ठीक है। इसी तरीके से आपको एनालाइज करना होगा अपना फैमिली बैकग्राउंड, अपना पास्ट, आपके अचीवमेंट्स, आपने जो अचीव किया, आपने जो लूज़ किया, उन सारी चीज़ों को एनालाइज करो। जब इतना सब कुछ हो गया, जब इतना सब कुछ हो गया तो क्या आपने कंटिन्यूसली उस चीज़ को इम्प्रूव करने के लिए मेहनत की? फिर देखो आपके फ्यूचर गोल्स जो आप पहले सोचा करते थे कि मैं इतना अमीर हो जाऊंगा या मैं ये कर लूँगा, मैं लाइफ में वो करूँगा, मैं ये बनूंगा, क्या आप आज उसके लिए मेहनत कर रहे हो? कहाँ गए वो गोल्स? अगर मेहनत नहीं कर रहे हो ना तो भाई आपका कुछ भी नहीं हो सकता। सिर्फ एक साल नहीं दे सकते अच्छे से तो कुछ भी नहीं हो सकता। एक साल, साठ सत्तर साल, शायद आप एटलीस्ट साठ सत्तर साल तो सबको ही जीता है एटलीस्ट नेचुरली, तो क्या उसमें से एक साल नहीं दे सकते? अगर दे सकते हो तो आपको एक mindset बनाना पड़ेगा, ठीक है। mindset बन गया तो इस तरीके से हम mindset के डिसीजन पे आ गए और हमने चुन लिया कि भाई हमको mindset बनाना है। अब हम स्टार्ट कर चुके हैं। तो ये mindset का प्रोसेस, जो आगे का प्रोसेस है वो क्या होता है? अब अब ये बहुत ही अच्छी चीज़ है, सही बता रहा हूँ, बहुत ही ज़्यादा अच्छी चीज़ है। जो वर्ल्ड चैम्पियन होता है ना, वो एक mindset से ही होता है। उसे अवार्ड मिलना, ट्रॉफी मिलना, मेडल मिलना, वो बस एक फॉर्मेलिटी होती है भाई। वो वर्ल्ड चैम्पियन उससे पहले ऑलरेडी था अपने माइंड के अंदर। जब उसे मेडल मिला ना ओलंपिक्स में, उससे पहले वो ऑलरेडी वर्ल्ड चैंपियन था। वो मेडल सिर्फ एक फॉर्मेलिटी थी। अगर आज से दो साल बाद कोई नया वर्ल्ड चैंपियन बनेगा, बिलीव मी, वो आज, आज भी दो साल पहले ही वर्ल्ड चैंपियन है अपने mindset से। उसका जो mindset है वो वर्ल्ड चैंपियन वाला है। वो ऑलरेडी वो सारी चीज़ें कर रहा है जो और एक वर्ल्ड चैंपियन करता है। वो जैसे एक वर्ल्ड चैंपियन उठता है ना, वो डेली वैसे ही उठ रहा है। जैसे एक वर्ल्ड चैंपियन अपना दिन गुजारता है, वो वैसे ही गुजार रहा है। वो जो मेडल होगा वो बस एक फॉर्मेलिटी होगी। आज, आज आप मुझे देखो, ठीक है, आज आप मुझे देखो, मैं एक करोड़ कमा नहीं चुका हूँ, मैं कमाऊँगा, बट जितनी मेहनत एक करोड़ कमाने वाला करना चाहिए ना, मैं उतनी ही मेहनत कर रहा हूँ। जैसे उसको अपना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए ना, मैं भी टाइम वेस्ट नहीं कर रहा हूँ, मैं भी वैसे ही फोकस्ड हूँ। मैं ऑलरेडी वो वन करोड़ वाला जो चीज़ है वो मैं जी रहा हूँ। ऐसा नहीं होगा कि अचानक से मेरी लॉटरी लग जाएगी एक दिन अचानक से साल के एंड में, मुझे बस आखिरी दिन ही मेहनत करनी है, मुझे बस आखिरी दिन, जो आखिरी दिन होगा मैं उसी दिन वन करोड़ वाला mindset था। नहीं, ऐसा नहीं होगा कि जो मेरा साल का आखिरी दिन होगा उसी दिन मैं करोड़पति बनूंगा। नहीं, मैं आज भी करोड़पति ही हूँ अपने mindset से। आज भी मैं वही दिन जी रहा हूँ जो मैं इस साल के एंड में जीऊँगा।
तो वो जो वन करोड़ वाला जो टैग है ना, वो तो सिर्फ एक फॉर्मेलिटी होगी जिसे मैं अचीव करूँगा, बट उससे पहले मैं ऑलरेडी वो ज़िंदगी जी रहा हूँ। तो mindset वही है कि आज से दो साल बाद, एक साल बाद जो आप बनने वाले हो ना, तीन साल बाद जो आपका गोल है, वो गोल आज आपको जीना पड़ेगा। जो यूएफसी का चैंपियन है कॉनर मैकग्रेगर, मेरे को उसका नाम अच्छे से नहीं पता है, उसने कहा था कि लाइट वेट में जब वो चैंपियन बना था, वो चार साल पहले से ही वो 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 उस स्टाइल में रहने लग गया था। वो वॉक करता था, एज वो वॉक उसने अपना वॉकिंग ऐसा ही कर लिया था, उठना बैठना सारी चीज़ें एक चैंपियन वाली कर रखी थी उसने। वो अपने अंदर से वो अपने आप को बोलता था मैं तो ऑलरेडी चैंपियन हूँ। तो ये जो चीज़ है ना, आपको पहले ही अफर्मेट करके चलनी होगी। अगर आपको दो करोड़ रुपए कमाने हैं तो जितनी मेहनत एक दो करोड़ वाला करता है वो आपको आज करनी पड़ेगी। मतलब जितना फोकस्ड वो है उतना फोकस्ड आपको आज रहना पड़ेगा। इतने फोकस्ड के साथ बहुत सारे दिन जी लोगे तब जाके वो चीज़ अपने ही आप आ जाएंगी। हम जैसे हैं ना, आज हम जैसे हैं, जैसा हमारा माइंड है, जैसा वो वर्क कर रहा है, जैसा वो फंक्शन कर रहा है, उसके अकॉर्डिंग ये यूनिवर्स हमको सारी चीज़ें अपने आप ला ला के धीरे धीरे देता रहता है। जो यहाँ पे है ना वही बाहर है, जो यहाँ पे होता है, जो यहाँ पे होता है ना वही रिफ्लेक्ट करता है आउटसाइड। आउटसाइड कुछ डिफरेंट नहीं है। अगर मेरा दिमाग ख़राब है ना तो मेरे लिए पूरी दुनिया ख़राब है। अगर मैं यहाँ से पागल हूँ तो मेरे लिए पूरी दुनिया पागल हो जाएगी। अगर मैं यहाँ से अमीर बन गया ना, यहाँ से मैं फोकस्ड हो गया, तो मैं बाहर से भी मेरी रियल लाइफ में मैं अमीर बन जाऊँगा। mindset पे काम करो, फिगर आउट करो चीज़ों को और अपना एक स्ट्रॉन्ग mindset बनाओ। लाइफ में सिर्फ कुछ टाइम दे दो अपने आप को, छः महीने, सात महीने, एक साल, सिर्फ इतना टाइम दे दो, पागलों की तरह एकदम फोकस्ड हो जाओ, एकदम फोकस्ड, सिर्फ एक साल दे दो अपने आप को और बिलीव मी उसके बाद आपको कभी भी दिक्कत नहीं आएगी डिसीजंस बनाने में। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।